हेलो फ्रेंड्स नमस्कार श्वागत है आप साभी का आपके अपने चैनल यूर निव डारेक्शन में सातियों 12,460,090 के अभ्यार्थी जो की बहुत ही ज्यादा परिशान है और उनकी इस्तिती वही अभ्यार्थी जान सकते हैं भरती में आज 2 साल से सेलेक्ट होने के बाद भी जोइनिंग लेटर नहीं पापाए हैं वही उनकी अपनी पीड़ा को समझ सकते हैं और कोई नहीं समझ पाएगा शाथियों जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको अपडेट दिया था कि 22 फरवरी को सुनवाई होगी तो कई साथियों के कमेंट आते हैं आपके अपने ही चैनल पर मतलब मेरी योर नियू डारेक्शन पर तो शाथियों मुझे बहुत ही दुख होता है कि मैं आपके थोड़ा सा जानकारी ही दे सकता हूँ और आपके साथ मेरी शाहनी बहुती लगातार है इसलिए मैं आपको समय शमय पर अपडेट देता रहता हूँ आपको आपका ही प्यार मिलता है चैनल को और आप यहाँ पर 246090 के लिए अपडेट के लिए लगातार बने रहते हैं और हमारा साथ देते हैं साथियो मैं आपको बता दूँ 22 फरवरी को 1246090 की सुनवाई लगी थी लेगिन जज महोदे जो चीप जिस्टिस हैं उनके ना बैटने के कारण वह सुनवाई नहीं हो पाई का लिष्ट में नहीं आपाया केस अब जैसा की पता चलना है कि जो सीजे सा हो पाईगी जब जज महोदे जो सीजे साहब हैं उनके साथ चौहां सिंग जो सर है उनकी बेंच के साथ जब वो कनेक्ट होगी आप ये बार 146090 की रिट तब ही यानि कि नई कोट बनेगी तब ही सुनवाई हो पाईगी अगर उनकी बेंच में दरेट सुनवाई हो नहीं हो चुकी होती लेकिन वह बंच अभी तक क्रियेट नहीं हो पाई है लेकिन जैसा कि साथियों अपडेट पता चल रही है सुनने में आ रहा है कि साथ एक या दो मार्च के बाद जज महोदे लगादार लखनाव खंड पीट में बैठेंगे तो उमीद कर सकते हैं कि मार्च में एक बंच जरूर क्रियेट होगी और एबी अपडेट में लगे कई साथियों के दवारा इलाबाद में कोसिस की जा रही है इलाबाद बंच में कि जल से जल 0-0 जनबत की वहां से सुनवाई करवाई जाए या यहां से एक अपलिकेशन दे के वहां सुनवाई करवाई जाए तो जो भी अपडेट है जैसे भी हो रही है समय आपको बता रहा हूँ तो उमीद करते हैं कि मार्च में एक बेंच मने की और जिरो जनपत की सुनवाई होगी और केस जल से जल से फाइनल होगा और सभी शाथियों को जो साथी बचे हुए हैं हमारे उनको जोइनिंग लेटर मिल जाए बारहजाज़ चासो साथ जिरो जनपत में तो साथी हों आप लोग परिशान नहों हम मैं आपको समय समय पर इस भरती से सम्मदि सारी अपडेट लगातार देता रहूँगा ये भरती जरूर पूरी होगी थोड़ा सा समय लगेगा सहयोग करिए आपकी टीम के मोहित भाई काफी शंगर सील है और उनका कहीं पे भी अभी सेलेक्शन नहीं होए हमकी कई पोश्टों के मादेम से पता भी चला है और वो इसमें लगातार लगे हुए है इस भरती के लिए और जल से जल वो इस भरती को पूरी करवा कर ही रहेंगे और आप लोगों को जरूर मिलेगी बस थोड़ा सा धायरे रखिए भरोशा बना के रखिए हिम्मत रखिए और वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब करकर बिल आइकन जरूर दबा लीजे ताकि आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे तब ही आप तक ये सारी अपडेट पहुंस राकेगी तो शाथियों चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरूर दबाईएगा और मैं कोसित करूंगा कि आपको जल्दी कोई अच्छी न्यूस इस भरती से सम्मधित दूँ तो तब कर के लिए वेट करिए थोड़ा सा धैरे रखिए हिम्मत रखिए हम सब आपके साथ हैं फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ तब तक के लिए बाए